Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे THSTI translational स्वास्थ्य विभाग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो अर्जेंट रिक्वायरमेंट रखी गई है वो है आपकी clinical, technical and field staff, साथ में associate one and project associate one के यहाँ पर वेरियस पोस्ट के लिए। और यहाँ पर आपको इसमें अप्लाई करना है मेल के जरिए। तो इसके लिए बात करते हैं सबसे पहले इसकी ऑफिशियल Notification के लिए। तो यहाँ पर जो ये रोलिंग रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर है वो आपको दिया गया है। और जो रिक्वायरमेंट है, जैसा मैंने अभी आपको बताया, Clinical या टेक्निकल और साथ में फील्ड स्टाफ वैकेंसी आपकी रहेगी। अब यहाँ पर जो Translational Health Science and Technology Institute है, ये आपका ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, department of biotechnology, ministry of science and technology, government of India का। तो यहाँ पर फ्रेंड जो पैंडेमिक है कोविड नाइन्टीन का, उसके तहत यहाँ पर वैकेंसीज इनवाइट की गई हैं। सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ये वैकेंसी रहेंगी, परमानेंट जॉब आपकी नहीं है। जैसा कि यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के जरिए जो भी वैकेंसीज अभी यहाँ पर निकल रही हैं वो ज़्यादातर फ्रेंड्स वैकेंसीज आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहती हैं। यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं, एलिजिबल हैं, तो फ्रेंड्स आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो रिसर्च प्रोजेक्ट यहाँ पर रखा गया है, करंटली फंक्शनल है, वो किस किस साइट पे चल रहा है, तो उसके पांच यहाँ पर साइट आपको दी गई हैं जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। अब बात करते हैं पोस्ट वाइज। तो सबसे पहले जूनियर रेजिडेंट Clinical की वैकेंसी है, एमबीबीएस की डिग्री आपके पास यहाँ पर होनी चाहिए। साथ में आपको जॉब डिस्क्रिप्शन भी दिया गया है कि आपको इसमें क्या काम करना पड़ेगा इस जॉब के अंदर, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक पोस्ट यहाँ पर रहेगी, सत्तर हजार रुपये सैलरी है, पैंतीस साल का यहाँ पर एज क्राइटेरिया रखा गया है। सेकंड पोस्ट रिसर्च ऑफिसर की है, एमबीबीएस डिग्री आपके पास होनी चाहिए, दो साल का रिलेवेंट Clinical रिसर्च एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक पोस्ट है, ये वैकेंसी आपकी आगे बढ़ भी सकती है। साठ हजार रुपये सैलरी है, चालीस साल अपर एज है, या फिर आपके पास BDS, physiotherapy, BAMS, BHSMS, तो आपके पास यहाँ पर चार साल का अगर Clinical रिसर्च एक्सपीरियंस है साथ में, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स बात कर लेते हैं थर्ड वैकेंसी जो कि है स्टडी नर्स की। तो यहाँ पर छह पोस्ट आपकी रखी हैं और ये पोस्ट भी आगे बढ़ सकती हैं। इकतीस हजार पाँच सौ रुपये सैलरी है, तीस साल एज यहाँ पर रखी गई है। बारहवीं क्लास पास होना जरूरी है, साथ में डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास नर्सिंग एंड मिडवाइफरी में, और आपके पास registration as a A grade nurse आपके पास होना चाहिए, या फिर आपने बीएससी नर्सिंग की हुई है, या फिर आपने नर्सिंग ए सर्टिफिकेट है आपके पास ओनली और तीन साल का एक्सपीरियंस है हॉस्पिटल में, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। या फिर नर्सिंग असिस्टेंट क्लास थ्री आपने थर्ड पास कर रखा है और साथ में फ्रेंड्स जो आर्म्ड फोर्स है उसमें आपने वर्क किया है, तो फ्रेंड्स आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। चौथी वैकेंसी जो है वो है लैब टेक्नीशियन, जो कि फील्ड एंड Clinical वैकेंसी है। छह पोस्ट यहाँ रहेंगी और ये भी बढ़ सकती है। बाईस हजार रुपये सैलरी है, तीस साल आपकी एज क्राइटेरिया रहेगा। अगर आप सिर्फ दसवीं पास है और आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है लेबोरेटरी में काम करने का, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बारहवीं अगर आप पास हैं तो दो साल का एक्सपीरियंस है Clinical या लेबोरेटरी रिसर्च वर्क में, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं।
अगर आपके पास यहाँ पर डिग्री या डिप्लोमा है, एमएलटी और एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। डिग्री या डिप्लोमा है आपके पास Clinical या लेबोरेटरी रिसर्च में तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये क्राइटेरिया आपको दिया गया है, साथ में जॉब डिस्क्रिप्शन भी आप चेक कर सकते हैं। लास्ट वैकेंसी फ्रेंड्स यहाँ पर Messenger Boy की है, जिसकी एक पोस्ट रहेगी, सोलह हजार रुपये सैलरी है, तीस साल आपकी यहाँ एज रखी गई है, टेंथ क्लास पास होना जरूरी है, साथ में वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। अब ये डिजायरेबल कहा गया है कि two wheeler with valid registration certificate है तो आपको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस मिल जाएगी। बाकी tenth standard pass out candidate और वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अभी जो ये वैकेंसीज हैं इसके लिए अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स आपको जो ये मेल आईडी दी गई है इस पे आपको मेल सेंड करना है, जिसमें आपका करिकुलम विटे जो सीवी या रिज्यूम है उसमें फ्रेंड्स आपका कॉन्टैक्ट नंबर और मेल आईडी होनी चाहिए और उसके साथ आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, अगर आप प्रेजेंट में एम्प्लॉय हैं तो जो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है उसके लिए डिटेल जो है वो आपको सेंड करनी होगी बाई मेल। और जो मेल का सब्जेक्ट होगा उसमें फ्रेंड्स आपको नेम ऑफ द पोस्ट भी लिखनी होगी। साथ में यहाँ सिलेक्शन इंटरव्यू बेस पे होगा जो कि वीडियो कॉल के जरिए यहाँ पर रखा जाएगा। इसके बाद यहाँ पर जनरल टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, तो यहाँ पर ये शॉर्ट टर्म वैकेंसी है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या टेक्निकल क्वालिफिकेशन रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा होना चाहिए। जो भी एक्सपीरियंस मांगा है वो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो फ्रेंड्स आपके पास होनी चाहिए तो ही आप इसमें एलिजिबल होंगे। अपर एज में S C S T O B C को जो छूट मिलती है वो आपको यहाँ मिल जाएगी। इसके अलावा इंस्टीट्यूट के जो एम्प्लॉय है उनके लिए कोई भी अपर एज नहीं है। यही जानकारी, बेसिक जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। तो अगर आप यहाँ एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में। तो फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की THSTI की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के बारे में। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए देखते रहिए A24 Knowledge. And the last, thanks for watching.